Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. आज की हमारी रेसिपी है फ्रायम। आज हम साबूदाना के व्रत में खाए जाने वाले फ्रायम बनाएंगे, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं, जो कि मुंह में जाते से घुल जाते हैं। और आप इसे बनाकर एक साल तक स्टोर करके यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इस टेस्टी फ्रायम को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने एक कप साबूदाना लिया है और साबूदाना को हमने पानी से निकालकर एक कपड़े में पतला फैलाकर सुखा लिया था, जिससे कि साबूदाना आपस में चिपका नहीं है। आप चाहें तो साबूदाना को गीले कपड़े से पोंछकर भी ले सकते हैं या फिर बिना धुला साबूदाना भी इसमें ले सकते हैं। और अब हम इसे पीस लेंगे। तो इसे हमने सोजी से थोड़ा मोटा पीसा है, बस इतना ही इसे पीसना है। इससे पहले हमने कढ़ाई में साबूदाना के पापड़ बनाए थे, उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप चाहें तो वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। और अब हमने यहां पर एक पैन लिया है, तो उस पैन में ढाई कप पानी डाल देंगे। यानी कि जिस कटोरी या कप से आप साबूदाना लेते हैं उसी कप से पानी लेना है। जितना हमने साबूदाना लिया है उससे हमें ढाई गुना पानी लेना है। और अब हम इसमें आधा चम्मच सेंधा नमक डालेंगे। नमक आप इसमें अपने स्वाद के अनुसार डालें और इस पानी को तेज़ गरम कर लेंगे। और इस पानी को हमने बहुत तेज़ गरम कर लिया है और अब गैस ऑफ कर देंगे और इसे हम साबूदाना में डाल देंगे। तो ये पानी हमने साबूदाना में डाल दिया और अब इस साबूदाना को पानी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। और अब हम इसे ढककर लगभग पाँच से छः घंटे तक के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे रात भर भी रख सकते हैं। और अब इसे छोड़े हुए हमें लगभग छः घंटे हो चुके हैं। और अब हम इसे मैश कर लेंगे और ये बहुत अच्छी तरह से फूल भी चुका है। तो इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहें तो इसमें जीरा भी डाल सकते हैं। और अब हमने एक चकली का सांचा लिया है। तो ये जो इसमें सेव बनाने वाली प्लेट रहती है वह ले लेंगे। तो सबसे जो बड़े छेद वाली प्लेट रहती है वह लेना है। और अब हम इसमें इस साबूदाना के पेस्ट को डाल देंगे। और इसके बाद इस सांचे को बंद करके हम फ्रायम तैयार कर लेंगे।
तो फ्रायम बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक प्लास्टिक सीट ली है और इस तरह से हम फ्रायम बना लेंगे। और यहाँ ये हमारे सारे फ्रायम बनकर रेडी हो चुके हैं और इसे हम दो दिन तक धूप में सुखा लेंगे। अब दो दिन में यह बहुत अच्छे से सूख चुके हैं और फ्राई करने पर भी इसका साइज़ काफ़ी बड़ा हो चुका है और देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। I hope कि आपको आज की हमारी यह रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.